जहिंद हाई आज मैं फिर से एक सुपर ट्रिक जहर ट्रिक लेकर आया हूं यूज ऑफ कीप एंड कीप्स ऑन आप लोग ध्यान से देखिएगा आप लोग को समझ मायेगा चलिए आते हैं यूज ऑफ कीप या कीप्स ऑन यूज ऑफ कीप ऑबलिक कीपस ऑन कीप एंड कीपस ऑन का उप्योग कहां होता है इसके बारे में आज हम जहर तरीके से जानेंगे वीडियो कहीं अस्किप ने किजेगा आसा करते हैं आप लोगों को पूरी तरस समझ मायेगा समझ माया होगा तो लाइक किजेगा और कॉमेंट किजेगा किपस ओन का जनरली इस तरह का उप्यों होता है जैसे राधा मुझे तंग करते रहती है ऐसे जैसे फिर सीवाने मुझे रोज चोकलेट तेती रहती है मैं उसे हमेसा याद करते रहता हूं अगर इस तरह का संटेंस अगर आएगा तो हां पे हम किप या किपस ओन का उप्यों करके हम उसे बनाएगे हां देखिए रूल क्या होगा सब्जेक्स प्लस किप कीपस ओन केपस ओन प्लस लीफोर प्लस औजेक्ट यह आपका रूल है कीपस अउन का मतलग होता है ता रहती है ता रहता हूँ, ते रहते हैं, ता रहता हूँ देखिए उपर में लिखती है keeps on का मतलत है ता रहती है, ते रहते हैं, ता रहता हूँ इस तरह का अगर sentence आए तो हम लोग keeps, keep या keeps on का उप्योग हम भू करेंगे जैसे रूल है, subject plus keep, oblique, keeps on, plus before, plus object अब देखते हैं, example चलते हैं, हाँ, चलिए example one सिवानी, सिवानी मुझे तंग करती रहती है अब सिवानी, सिवानी की चक्कर में नहीं पढ़ने बाबू, ठीक है, प्यार वो एक दम छोड़ो, समझाने, पढ़ो, लिखो, काम देगा, ठीक है कोई बहुत कोई सब पागल रहता है, प्यार के चकर में, सब चकर में नहीं पढ़ना, कौन कहता है कि पहला प्यार भुलाया नहीं सकता है, बस दूसरी वाली, पहली वाली से मस्त होनी चाहिए और यहां, देखो यहां, सिवानी, तो होगा सबजेक्ट, सिवानी, उसके बाद यहां थाड़ पसन सिविलर नमबर है, तो होगा कीप्स ओन, कीप्स ओन, होता है, ने, सिंपल परजेंटेंस में, आप लोग पढ़े होंगे, सबजेक्ट प्लस भीवान उथा विफाई प्ल क्या होगा, सिवानी कीप्स ओन, उसके बाद क्या है, तो तो तंग करना का होता है, भैक्सिंग, सिवानी कीप्स ओन भैक्सिंग, उसके बाद आप्जेक्ट क्या है, मुझे, मुझे, सिवानी मुझे, तंग करती रहती है, सिवानी किप्स ओन भैक्सिंग, उसके बाद है, लोग कि हम लोग के साथ जी टीवन लगेगा तो फिこुंपकर करते हम पर फ्लस क्यूंकि सर क्योंकि आप लोग बोलिएगा सरिंष इहां कीफ्स ओन की ईहां कीपस लेगा वहीं लगाएगे ना वागो दपाओ या कीफ्स के बाद ओने लगना है तो क्या वह हो वी की अन उसके बाद भर्व क्या है पढ़ना तो गा रीड का रीडंग होगा रीडंग उसके बाद पर स्यंधिक करद कर को कई हो लिखित रहें हैं कि हम लोग पर पर दिन से ठाथ अगर इस तरह का संटेंस अगर आये तो हम लोग कीप वान या कीप सौन का उप्योग करेंगे, आप आसा करते हैं आप लोगों को समझ में आया हुआ, मिलते हैं अगले क्लास में तब तक लिए जैहिन, टाटा, बाबाई, बन्दमाद,